sabji roti खाकर हो गए हैं बोर तो इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इस recipe को आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं।
Hello guys, welcome back to my channel Priyanka's masala zone. चलिए आज की recipe शुरू करते हैं।
इस recipe को बनाने के लिए आपको सबसे पहले एक बोल में एक ग्लास ठंडा पानी लेना है। इस पानी में आपको डालना है आलू। तो मैं यहाँ आलूओं को अच्छे से छीलकर, धोकर उसे इस तरह से लंबाई में कट कर ली हूँ। उसके बाद पाँच मिनट के लिए हम ठंडे पानी में इसे रखेंगे और फिर इसे छानकर एक ड्राई कपड़े पर इसे रखकर पोंछ लेंगे। आपको आलूओं को अच्छे से ड्राई करके यूज़ करना है, जिससे आपकी ये recipe बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बढ़िया बनेगी। उसके बाद आपको इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेना है। अब हम इसमें कुछ और भी चीज़ें ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ इसमें ऐड करूँगी तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर। आप चाहें तो कॉर्नफ्लोर की जगह मैदा का भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही में डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। आपको इसे इस तरह से मिक्स करना है कि इन आलुओं पे कॉर्नफ्लोर का अच्छे से कोटिंग आ जाए। मिक्स करने के बाद हम इसे डीप फ्राई करेंगे। तो उसके लिए आपको लेना है एक कढ़ाई। कढ़ाई में आपको तेल डाल देना है और तेल को गर्म होने देना है। अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे तो इन आलुओं को इस तेल में हमें डालना है। फ्लेम को आपको मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम पे आप इस recipe को बना सकते हैं। आपको इसे उलटते पलटते तब तक फ्राई करना है जब तक कि ये आलू के पीसेज ऊपर से क्रिस्प ना हो जाए और अंदर से सॉफ्ट ना हो जाए। आप देखेंगे कि इसका कलर भी थोड़ा चेंज हो गया है। तो यहाँ देखिए आलू के जो पीसेज हैं, हल्का सा इसमें कलर भी चेंज हो गया है और अच्छे से क्रिस्प भी हो गए हैं। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। निकालने के लिए आप एक बर्तन में टिश्यू पेपर का यूज़ कर सकते हैं। इससे होगा क्या कि आपके जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो टिश्यू पेपर ऑब्जर्व कर लेगा। बाकी के आलू के पीसेस को भी हम इसी तरह से डीप फ्राई कर लेंगे। तो इसी तरह से हम सारे आलू के पीसेस को फ्राई करके रख लेंगे। और अब हम इसे बनाने के लिए चलते हैं। तो इसके लिए हमें लेना है एक इंच अदरक का टुकड़ा। इसे हम छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। इसे हम बिल्कुल बारीक कट करेंगे ताकि इसमें बहुत ही बढ़िया इस तरह से जब आप कट करते हैं ना तो अच्छा फ्लेवर आता है। साथ ही में हमने कुछ लहसुन की कलियाँ लिया है, उसे भी हम बिल्कुल बारीक कट कर लेंगे। और हमने कुछ प्याज और शिमला मिर्च लिया है, उसे भी हम कट कर लेंगे। अब हम बनाने के लिए एक कढ़ाई लेंगे। इसमें डालना है आपको दो चम्मच तेल। तेल को गर्म होने दीजिए, उसके बाद बारीक कटा हुआ लहसुन डाल देंगे। साथ ही में बारीक कटा हुआ अदरक डाल देंगे और इसे हम मिक्स करेंगे। इसका हल्का सा आपको कलर चेंज होने देना है।
जब इसका कलर चेंज हो जाए तो आपको इसमें प्याज को ऐड करना है। प्याज को मैंने यहाँ रफली कट कर लिया है और इसे हमें हाथों से क्रश कर लेना है ताकि इसकी जो भी पंखुड़ियाँ हैं वो अलग अलग हो जाएँ। तो बस इस तरह से करने के बाद आपको प्याज को इसमें डाल देना है। इस प्याज को आपको मिक्स कर लेना है। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे शिमला मिर्च। शिमला मिर्च और प्याज को सॉफ्ट होने देना है। अब इसमें ऐड करना है हमें स्वाद के अनुसार नमक। नमक का यूज़ मैंने आलू को डीप फ्राई करते समय भी किया था, तो इसका ध्यान आप ज़रूर रखिएगा। तो यहाँ मैं स्वाद के अनुसार नमक का यूज़ कर रही हूँ। नमक डालने से ये जो प्याज और शिमला मिर्च है वो बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। तो बस इसे आपको पाँच से सात मिनट के लिए कवर करके रखना होगा, जिसे आपके प्याज और शिमला मिर्च जल्दी सॉफ्ट हो जाएँ। तो चलिए अब हम इसे कवर करके रखते हैं। फ्लेम को आपको यहाँ लो कर देना है। जब तक प्याज और शिमला मिर्च सॉफ्ट हो रहा है, हम सॉस की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने एक बोल में दो चम्मच टमाटो केचप डाला है। साथ ही में मैं इसमें यूज़ करूँगी रेड चिल्ली सॉस। आप चाहें तो ग्रीन चिल्ली सॉस का भी यूज़ कर सकते हैं। सॉस का यूज़ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। साथ ही में हम डालेंगे दो चम्मच के करीब सोया सॉस। तो यहाँ मैंने डार्क सोया सॉस का यूज़ किया है। इन सॉस को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे हम साइड में रखेंगे। अभी हम सब्ज़ी को भी चेक कर लेते हैं, प्याज और जो हमारा शिमला मिर्च है वो सॉफ्ट हुआ है या नहीं। तो यहाँ प्याज और शिमला मिर्च देखिए, कलर भी चेंज हो गया है और देखने में भी सॉफ्ट लग रहा है। तो अब हम इसमें सॉस को भी ऐड कर लेंगे। जब इस recipe को आप इस तरह से बनाते हैं तो बच्चे बड़े सभी बहुत ही ज़्यादा प्यार से खाते हैं, क्योंकि डेली डेली बच्चे सब्ज़ी खाकर और बड़े भी सब्ज़ी खाकर बोर हो जाते हैं। लेकिन जब इस तरह से आप बनाकर बच्चे बड़े को खिलाइएगा तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। साथ ही में मैंने यहाँ डाला है आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, इससे भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये recipe बनेगी, तो इसका यूज़ आप ज़रूर कीजिएगा। इन सारी चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स कर देना है। अब हम डीप फ्राई किया हुआ आलू के पीसेस को भी इसमें डाल देंगे और इन सॉसेस के साथ हम इसे मिक्स कर देंगे।
फ्रेंड्स, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, मेरी recipe आपको पसंद आती हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। यहाँ देखिए, ये जो सब्जी है बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है, सारा सब्जी अच्छे से कुक हो चुका है। तो अब हम इसे साइड में रखेंगे और बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। तो मैं इन सब्जियों को रोल बनाऊँगी, मतलब पराठा के साथ इसे रोल करूँगी। आप डेली sabji रोटी खाते हैं, लेकिन जब इस तरह से इस सब्जी को आप बनाकर किसी को खिलाइएगा तो बहुत ही ज़्यादा लोग पसंद करते हैं। तो यहाँ मैं पराठा का यूज की हूँ, आप चाहें तो इसकी जगह चपाती का यूज कर सकते हैं या फिर आप लाछा पराठा का यूज कर सकते हैं। मैंने सिंपल पराठा का यूज किया है। इसके ऊपर हम कुछ सॉस अप्लाई करेंगे। तो मैं यहाँ शेजवान चटनी अप्लाई कर रही हूँ, आप चाहें तो टमाटो केचप भी यूज कर सकते हैं। तो एक साइड हमें लगाना है शेजवान चटनी और दूसरे साइड हमें लगाना है मेयोनीज। बच्चे बड़े सभी इसे बहुत पसंद करते हैं, स्पेशली बच्चे तो बहुत ही ज़्यादा मेयोनीज पसंद करते हैं। आप इस recipe को चाहें तो लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, बच्चे बहुत ही आराम से खा सकते हैं। तो यहाँ देखिए, मैंने दोनों तरह के सॉस को लगा दिया है। अब हमने जो आलू को फ्राई करके रखा है इसे इसके ऊपर इस तरह से फैला देना है। आप चाहें तो इसमें ग्रीन चिल्ली का भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने इन सब्जियों को भी और इन सब्जियों के ऊपर हम थोड़ा सा प्याज से गार्निश करेंगे, जिससे ये क्रंची फ्लेवर आए और सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आए। आप चाहें तो इसमें हरी मिर्च का यूज कर सकते हैं। और जब आप इन सब्जियों को फ्राई करते हैं ना, जैसे मैंने आलू को फ्राई किया, तो आप आलू की जगह चाहें तो ब्रोकली का यूज कर सकते हैं, गोभी का यूज कर सकते हैं। जो आपके यहाँ लोग खाना पसंद करते हैं उन सब्जियों को भी आप यूज कर सकते हैं। और बस इन सब्जियों को इसमें अच्छे से डालना है और देखिए इस तरह से इसे रोल कर देना है। उसके बाद हम बटर पेपर लेंगे या फिर जो भी आपके पास टिश्यू पेपर हो उसमें भी आप बच्चों को इस तरह से रोल करके आप दे सकते हैं। तो बस इन बटर पेपर में हम इसे अच्छे से रोल कर लेंगे। इसे आप चाहें तो बच्चे बड़े सभी के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। इस तरह से जब आप बटर पेपर में इसे रोल करते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना रहता है काफ़ी लंबे समय तक भी। और एक बार इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स मेरे तरीके से। यदि और मेरी recipe आपको पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको आज की मेरी recipe कैसी लगी। फिर मिलेंगे किसी और नए recipe में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।